आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पोको F1K MIU10 का स्टेबल अपडेट के बारे में जो की 10.0.4.0 औरी रिलीस हो चुका है इसके उपन में पहले एक दिन पहले वीडियो बना चुका हूँ क्या कि आपको इसके अंदर फीचर्स देहने को बिलते हैं क्या चीज़ें फिक्स की हैं उसका लिक में डिस्लिप्शन में डाल दिया है जहां से आप उसको चेकर से हैं पर काफी सारे हमें को यह से कमेंट्स आ तो मैं आप दाओ कैसे आप उसको मैंनुली सबसे पहले अपने फोन में इस्ट्रॉल कर से तो वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो से शुरू करने से मेरी आप से रिक्वेस्ट है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजएगा और इस वीडियो को लाइक कमेंट जरूर कीज़ेगा तो पहले मैं आपको सेटिंग्स में जाके दिखा रहता हूं कि अभी जो हमारा फोन जो है कौन से वर्जिन पे आप इस वर्जिन के उपर आ रहे हैं 9.6.2.5.0 तभी आप इस अपडेट को अंदर इंस्टॉल कर पाएंगे हम को इसमें हैकिंग या कोई ऐसा कोई थर्ट पार्टी टूल यूज नहीं करेंगे कि हम पने फोन को अपडेट करने के लिए हम ऑफिशल मेंट यूज करेंगे जो हमें शौमी प्रोवाइड करता है आपको क्या करना है कि सिर्फ एक जिप फाइल जो है को डाउनलोड कर ल अब आपको फोन में जाके शिस्टम अपडेट पर जाके चेक अपडेट करना पड़ता है बड़ता है तो मैं सिंपल ही क्या करूंगा इसमें आपको एक उप्शन देखने कर बोलता है चूज अपडेट पैकेज यह ऑफिशल ऑप्शन है आपके फोन के अन्दर आप इस मे अपडेट पैकर आप करेंगे टैप करते ही आपको फाइल मेनेजर को को खोलता है और फाइल में जाके उस फाइल को सेलेट करेंगी आप टिक लगाए ब्लू का और उसका खेट बोके करने के बाद यहां पे देखिए नीचे गेटिंग इनफो स्टार्ट होगा जो इस 10.0.4.0 और 9.6.25.0 से अपडेट होगा तभी मैंने का था कि आपका फोन 9.6.25.0 पे होना चाहिए अधर्वाइस आप इस फाइल को फ्लेश नहीं कर पाएंगे अगर आप 24 पे भी है तब भी आप इस फाइल को फ्लेश नहीं कर पाएंगे पहले आप 25 पे आना जरूरी है तो आपको यहां पे वर्निंग आती है एरेस एंड अपडेट की यहां पे हमें क्या मैसेज है रीबूट एंड अपडेट मैंने कुछ पिक्छ प्लिक कर खिये एक पिकश्चर इस फोन के अंदर मुम आपको दिखाऊंगे अपडेट करने की तो अब क्या है इस तो रहान च तो अब आपको दिखाता हूं कि हमने अपने फोन को 9.6.25.0 पर उसको अपडेट कर लिया है 10.0.4.0 के साल तो अब आप देख पार हूं कि यहां पर कुछ लिखा रहा है नीचे अपडेटिंग हौइ तो फोन को छोड जो देता है जैसी अब फोन reboot हो जाए तब मैं आको दिखाता हूं कि हमारा फोन घुक अपडेट हुआ है कि नहीं हुए है तो अब देखे हमारा फोन which Patient अप्डेट चुछ हो चुका है और फोन हमारा बूट भी हो चुका है तो हम सेटिंग में चाल के देखते हैं कि हमारा फोन अपडेट हुआ है कि नहीं हुआ है तो यह देखे अब आप अब आउट फोन में देख पा रहे होंगे हम कुछ एंड्रोइट सीक्योटी पैस लेवल है वह स्क्रीन के ओपर देख पा रहे हैं तो अब हम देखते हैं कि हमारे फोन में डाटा जो है डिलीट हुआ है कि मैंने में एक पिक्ट्रस प्लिक कि थी अब आपको शुरू में कोई कर देखने के आपको इरेस एंड अपटेट की वार्निंग नहीं मिल थी तो इसमें से आपको कोई डाटा जो है वो डिलीट नहीं होता है तो कि आपको शुरू में कोई इरेस एंड अपडेट की वार्निंग नहीं मिल थी, तो आपका इंटर्नल स्टोरेज जो है वाइप नहीं होगा, और कोई भी एप्लिकेशन जो है आपके डिलीट नहीं होते हैं, वो ऐसे ही रहते हैं, तो इस तरीके से आप असानी से MIU 9 से MIU 10 के अपडेट के उपर आ सकते हैं, आपको सारा का सारा लियाउट जो है, आपके फोन का चेंज रहता है, कुछ आपको इस तरीका इंटरफेस मिलता है, साउंट और वॉल्म के बटन सोते हैं, आपको इस तरीके से अंतर फोन के अंतर देखने को भी लेगे, इसके उपर मैं अलरडी एक वीडियो बना जे कहूं कि क्या आपको MIU 10 में फीचर्स देखने को मिलते हैं, तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्श्म में डाल दिया है, ना है कोई कस्टम रिकवरी को इंस्ट्रल करना है, एक ओफिशल मैथड था, जो मैंने आपको आपके सामने करके दिखाया, तो उम्हीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आया होगा, और इसे वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तक लिए टेक कियर और बाबाए,